नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Kundan और स्वागत करता हूं आपका हमारे इस YouTube channel updates with Kundan में। दोस्तों, यहां पे रेलवे के द्वारा DFCCIL के फॉर्म निकली गई निकाली गई है आज। यहाँ पे 1074 करीब करीब पोस्ट निकली है। तो इसके बारे में आज हम जानेंगे कि ये किस बारे में, किस के लिए वैकेंसी है, कौन इसे फिल कर सकता है, सारे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हम लोग आज देख लेंगे इस फॉर्म में। कौन इसको फॉर्म भर सकता है, कौन इसके लिए एलिजिबल है, फाइनल ईयर वाले एलिजिबल है या नहीं है, कितनी salary है, कितने एज तक भर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, इस फॉर्म को आज आप आज से ही आप फिल कर सकते हैं चौबीस चार दो हज़ार इक्कीस से। इसकी लास्ट डेट रखी गई है तेईस मार्च 2021 और एग्ज़ाम जो है जून 2021 में कंडक्ट करवाई जाएगी। इसका एग्ज़ाम जो है ऑनलाइन मोड में होगा और तीन अलग अलग कैटेगरी के लिए यहाँ फॉर्म निकाले गई है, junior manager, executive and junior executive के लिए। तो यहाँ पर पहली वैकेंसी की ओर हम लोग बढ़ते हैं। तो पहली वैकेंसी यहाँ पे निकली है आपकी जूनियर मैनेजर। इसकी salary देख रहे हैं यहाँ पे है फिफ्टी थाउजेंड से लेकर वन लाख सिक्सटी थाउजेंड तक। यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन रखी गई है bachelor degree in civil engineering sixty percent marks के साथ और मेडिकल स्टैंडर्ड ए थ्री रखा गया है। वैकेंसी काफ़ी कम है, थर्टी वन है इस इस कैटेगरी में, लेकिन आगे हमारे पास और भी वैकेंसी है। जूनियर मैनेजर की वैकेंसी यहाँ पे है, टोटल सेवेंटी सेवन वैकेंसी है, जिसके लिए आपको एजुकेशन qualification जो है यहाँ पे एम बी ए और पी जी डी एम होना चाहिए सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ और मेडिकल स्टैंडर्ड यहाँ पे ए टू रखा गया। आप A one, A two, A three जो भी है यहाँ पे बी टू, ये आप देख लीजिएगा, अलग अलग कैटेगरी होता है यहाँ पे। तो जिनका आई का साइ आई का जो भी मेडिकल स्टैंडर्ड है वो मैच कर रहा है नहीं कर रहा है देख लीजिएगा। यहाँ जूनियर मैनेजर मैकेनिकल के लिए पोस्ट है, थ्री वैकेंसी है और इसमें बीटेक मांगा गया है आपका अलग अलग कैटेगरी में, मैकेनिकल हो गया, इलेक्ट्रिकल हो गया, प्रोडक्शन इंजीनियरिंग में, इलेक्ट्रॉनिक्स में बीटेक मांगा गया है। फिर आगे बढ़ने पे यहाँ पर सिविल के लिए है सेवेंटी थ्री वैकेंसी आपका, डिप्लोमा वालों के लिए है वो, डिप्लोमा थ्री इयर्स के लिए जो भी इलेक्ट्रिकल किए हुए हैं। यहाँ पर एग्जीक्यूटिव की वैकेंसी है। यहाँ पे सबसे ज़्यादा वैकेंसी फ्रेंड्स इस कैटेगरी में आई है, एग्जीक्यूटिव के कैटेगरी में। एग्जीक्यूटिव के कैटेगरी में यहाँ पे देख लीजिए टू थर्टी सेवन वैकेंसी रखी गई है और इसमें कोई भी ग्रेजुएट अप्लाई कर सकता है, एनी ग्रेजुएट इसमें अप्लाई कर सकते हैं जिनका कि मार्क्स सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा हो और मेडिकल स्टैंडर्ड इसमें ए टू रखा गया है।
और इसकी वैकेंसी 237 है। तो याद रखिएगा इसमें लेकिन दो एग्ज़ाम होने वाले हैं, प्री और मेंस दो दो एग्ज़ाम होंगे एग्जीक्यूटिव ऑपरेशन बीडी के लिए। फिर अगर आगे बढ़ते हैं तो एग्जीक्यूटिव मैकेनिकल के लिए है यहाँ पे, इसमें टोटल थ्री वैकेंसी है और इसमें डिप्लोमा मांगा गया है मैकेनिकल या इलेक्ट्रिकल में। फिर आगे बढ़ते हैं तो junior electric executive one thirty five vacancy है यहाँ पे एंड एस सी के लिए ट्वेंटी टू, एस टी के लिए इलेवन, यहाँ पे अलग अलग कैटेगराइज किया गया है इसमें। लेकिन बात ऐसा है कि इसमें मैट्रिक के साथ आपको साथ साथ यहाँ पर आईटीआई की डिग्री और अप्रेंटिसशिप होना चाहिए एस बी टी से और N C B T C के लिए, जो कि काफ़ी कम लोगों के पास होती है। तो जिनके पास भी है वो अप्लाई कर सकते हैं इस कैटेगरी से। और junior executive signal and telecommunication. फिर यहाँ पर फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जूनियर एग्जीक्यूटिव की वैकेंसी फिर से है यहाँ पे, वो एग्जीक्यूटिव की थी, ये जूनियर एग्जीक्यूटिव की है। तो इसमें फ्रेंड्स आपका ये है कि मेंस एग्जाम नहीं है, ये सिंगल एग्जाम इसमें होने वाला है। 225 वैकेंसी है और इसमें भी सेम क्वालिफिकेशन है, ग्रेजुएट इन एनी डिसिप्लिन। तो जो लोग भी ग्रेजुएट हैं 60% के साथ वो लोग इस कैटेगरी में फॉर्म फिल कर सकते हैं। फिर जूनियर एग्जीक्यूटिव मैकेनिकल के लिए है। अब आगे चलते हैं हम लोग फ्रेंड्स, तो आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं कि इसमें वैकेंसी बोला गया है कि आपका जो है आगे फर्दर बढ़ भी सकता है और घट भी सकता है वैकेंसी। और फ्रेंड जो लोग भी फाइनल ईयर में हैं, जो भी भाई फाइनल ईयर में हैं तो वो लोग एलिजिबल हैं या नहीं हैं, तो यहाँ पर साफ मना कर दिया गया है कि जो लोग भी फाइनल ईयर में हैं, फाइनल ईयर में हैं वो नॉट एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए, तो वो लोग अप्लाई नहीं कर सकते हैं। यहाँ पर अगर मैं एज लिमिट की बात करूँ तो एज लिमिट जूनियर मैनेजर का 18 टू 27 रखा गया है, एग्जीक्यूटिव के लिए 18 to 13 and junior executive के लिए भी 18 टू 13 30 ईयर्स रखा गया है। और एज रिलैक्सेशन आपको एज गवर्नमेंट के द्वारा जो मिलती है आपको मिल जाएगी। एस सी एस टी के लिए five years and O B C के लिए three years and ten years मिल जाएगा आपको जो लोग भी पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट हैं। फ्रेंड्स यहाँ पर मैं बता दूँ कि कौन किन लोगों का एग्ज़ाम सिंगल एग्ज़ाम होने वाला है, किन लोगों का एग्ज़ाम डबल होने वाला है, दो फेज में होने वाला है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो लोग junior engine junior manager civil के लिए फॉर्म फिल करेंगे वो उनका सिर्फ सिंगल एग्ज़ाम होगा सी बी टी वन और उसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा, फिर इंटरव्यू होगा और मेडिकल टेस्ट होगा। फिर जूनियर मैनेजर के लिए भी आपका सी बी टी होगा और document verification and interview. Interview जो है आपका सिर्फ तीन पोस्ट के लिए रखा गया है, junior manager civil operation and B D and mechanical के लिए तीन पोस्ट के लिए आपका इंटरव्यू रखा गया, बाकी किसी के लिए भी इंटरव्यू नहीं रखा गया। और यहाँ पर tier one and tier two दो फेज में एग्ज़ाम सिर्फ और सिर्फ एग्जीक्यूटिव बीडी के लिए रखा गया है।
इसमें इंटरव्यू नहीं होगा। बाकी सब, बाकी जैसे अगर आप इसमें फिल करते हैं जूनियर एग्जीक्यूटिव बीडी में तो आपका सिर्फ और सिर्फ प्री होगा, मेंस नहीं होगा और उसका सीधा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा। फ्रेंड्स, तो ये दो घंटे का एग्ज़ाम होने वाला है। ऑनलाइन मोड में ये आपका दो घंटे का एग्ज़ाम होने वाला है। यहाँ पे लिखा गया है दो घंटे का एग्ज़ाम है आपका ये, और इसके लिए निगेटिव मार्किंग 0.25 भी रहेगी। और मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स यहाँ पर 40% जनरल के लिए, 30% S C S T O B C के लिए रखा गया है। लेकिन यहाँ पर जो भी मेरिट बनेगा उसके हिसाब से ही आपको जॉब मिलने वाली है। अगर एग्जामिनेशन सेंटर की बात करें तो एग्जामिनेशन सेंटर जो है आपका पटना, अहमदाबाद, गुवाहाटी, वाराणसी, भुवनेश्वर और चेन्नई, लखनऊ, कोलकाता एक्सेट्रा में यहाँ पर दिया गया है। लेकिन एक बात और यहाँ पर बोला गया, if the number of candidate applying for a particular post are less, अगर किसी पोस्ट के लिए कम कम फॉर्म फिल किए जाएंगे तो उस, उन सब का जो है एग्जाम दिल्ली एनसीआर में ही होगा। एग्जामिनेशन फ़ीस की अगर बात करें फ्रेंड्स तो एग्जामिनेशन फ़ीस जो है आपका जूनियर इन मैनेजर के लिए आपका वन थाउजेंड, एग्जीक्यूटिव के लिए nine hundred and seven hundred junior executive के लिए रखा गया, प्लस जीएसटी बैंक चार्ज के साथ आपका जीएसटी भी लगेगा। और यहाँ पे examination fees S C S T P W D और एस एक्स सर्विस मैन के लिए कुछ, कुछ भी नहीं रखा गया, एग्जेम्प्ट कर दिया गया है उसे। कोई भी examination fees S C S T वालों को पे नहीं करनी है। फ्रेंड्स, यहाँ पर अगर हम syllabus की बात करें तो syllabus यहाँ पर देख सकते हैं आप, जूनियर, जूनियर मैनेजर के लिए syllabus जो है आपका part one and part two में रखा गया है, जिसमें कि पार्ट वन में आपका twenty four question and part two में नाइन्टी सिक्स क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पार्ट वन में आपका general knowledge, general aptitude and reasoning पूछा जाएगा और पार्ट टू में आपका जो भी बीटेक में पढ़ा गया होगा उनका syllabus जो भी है सिविल वालों का वो पूछा जाएगा। और इसी तरह से junior manager operation and BD के लिए भी सेम आपका पार्ट वन में general knowledge, general aptitude and reasoning और पार्ट टू में आपका अपने ब्रांच का क्वेश्चन पूछा जाएगा। सेम आपका मैकेनिकल के लिए भी वही है फ्रेंड्स, एंड नेक्स्ट सिविल के लिए एग्जीक्यूटिव के लिए भी वही है। अगर मैं बात करूँ यहाँ पर एग्जीक्यूटिव ऑपरेशन की, तो एग्जीक्यूटिव ऑपरेशन की जो है syllabus यहाँ पे देख लीजिए, general knowledge, reason, logical reasoning, numerical ability, general science, history of Indian railways, D F, history of Indian railways and D F C C I L. D F C C I L और इंडियन Railways की जो हिस्ट्री है वो पूछी जाएगी एक अलग से, and economics and marketing and customer relation. ये फ्रेंड्स आपका syllabus है। तो इसमें सबसे ज़्यादा वैकेंसी है जो कि कोई भी ग्रेजुएट अप्लाई कर सकते हैं। तो जो लोग भी अप्लाई करना चाहते हैं वो इस syllabus के अकॉर्डिंग अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दें। सेम फिर मैकेनिकल में भी आपका दो पार्ट में एग्ज़ाम होगा एग्जीक्यूटिव के लिए मैकेनिकल में, जिसमें कि एक पार्ट में आपका जनरल नॉलेज, जनरल एप्टीट्यूड और सेकंड पार्ट में आपका अपना syllabus, ब्रांच का syllabus आएगा।
अगर मैं फिर से जूनियर एग्जीक्यूटिव ऑपरेशन की बात करूँ तो सेम syllabus इसमें है फ्रेंड जो कि एग्जीक्यूटिव के लिए रखा गया था, बस इसे part one and part two में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया है। तो पार्ट वन में सिक्सटी क्वेश्चंस होंगे एंड पार्ट टू में भी सिक्सटी क्वेश्चंस होंगे, जिसमें पार्ट वन में general knowledge, numerical ability and general aptitude reasoning and part two में आपका history of Indian railways and DFCCIL and economics and marketing, logical reasoning and customer relation, इन सब के बारे में आपको पढ़ना है। तो बस आगे आगे आपको मैं बता दूं फ्रेंड्स कि आपको फॉर्म भरने टाइम जो है किस तरह का फ़ोटोग्राफ्स डालना है। तो यहाँ पे लिखा गया है फ़ोटोग्राफ्स के बारे में कि फ़ोटोग्राफ आपका तीन वीक से ओल्डर नहीं होना चाहिए और ये लाइट कलर का होना चाहिए और 200 टू 300 पिक्सल में इसे इमेज अपलोड करिएगा, जिसका कि size 30 K B to eighty K B, fifty K B to eighty K B होना चाहिए। एंड सिग्नेचर जो है आपका फ्रेंड्स ब्लैक इंक पेन से होगा और जो आपका 140 फोर्टी इंटू सिक्सटी पिक्सल्स का होना चाहिए, ten K B to thirty K B का इसका फॉर्मेट होना चाहिए। फ्रेंड्स उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। मैंने इस वीडियो में पूरी जानकारी आपको दे दी है कि कौन लोग इसको फॉर्म फिल कर सकते हैं। इस वीडियो को देखने के बाद आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि आपको फॉर्म फिल करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। फ्रेंड्स कोई भी डाउट हो आपका तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ लेना, जो भी डाउट है आपका। और प्लीज़ फ्रेंड्स इसको सब्सक्राइब सब्सक्राइब ज़रूर कर देना इस चैनल को। जो भी हमारे चैनल पर नए हो इस चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कर देना वीडियो को। और कोई भी डाउट हो फ्रेंड्स तो आप कमेंट में पूछ सकते हो। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।